तो और मेरे भाइयों, क्या हालचाल है? उम्मीद करता हूँ आप सभी के हालचाल जो है एकदम ठीक होंगे। तो आज जो है लगभग सभी के पोर्टफोलियो में अच्छी खासी पिटाई देखने को मिली। लगभग दो से पाँच परसेंट तक जो है लगभग सभी के पोर्टफोलियो गिरे हैं। ऐसा नहीं कि कुछ कुछ बंदों के गिरे, ऐसा नहीं है, लगभग सभी के पोर्टफोलियो इतने इतने गिरे हैं। अगर आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा पैनिक सेलिंग देखने को मिली और कुछ ऐसे STOCKS जिनको आप यहाँ पर देख सकते हो, आर वी एन एल हो गया, I R F C, कुछ अदर पी एस यू STOCKS और कुछ ऐसे भी STOCKS थे जिनको जो लोग हैं काफ़ी अब जो है बाय करने के लिए तैयार थे। चाहे वो आर वी एन एल हो गया, वो छह सौ पे जाके आया, इसके अलावा I R F C हो गया, यहाँ पर इरकॉन देखोगे तो आप जो है ये तीन सौ मार के आया था जल्दी, और अभी आप देख सकते हो लगभग दो सौ छः पे ट्रेड कर रहा है। आज जो है इसमें भी जो है पाँच से लगाकर आठ परसेंट तक की जो है आ रहे हैं, ये रेलवे STOCKS में जो है सेलिंग देखने को मिली है। ठीक है, तो ऐसा जो है यहाँ पर काफ़ी सारे रीज़न है, चाहे वो क्रूड ऑयल का जो है प्राइस बढ़ना हो, इसके अलावा जो है काफ़ी सारे ऐसे इवेंट्स चल रहे हैं मार्केट में, जैसे कि कल जो है इलेक्शन का रिजल्ट आने वाला है हरियाणा और जम्मू एंड कश्मीर इलेक्शन का, और इसके अलावा जो है आरबीआई की मीटिंग होने वाली है परसों। तो इसके चलते जो है मार्केट में जो है काफ़ी ज़्यादा पैनिक सेलिंग और इंस्टीट्यूट के द्वारा जो है सेलिंग होते हुए दिख-, देखने को मिली है। इसके अलावा जो है आज की न्यूज़ देखी जाए तो यहाँ पर हीरो मोटर्स ने जो है वो जो इनका I P O डाला, डाला था ना फिनकॉर्प वाला, उसका जो है डी एच आर एफ जो है विड्रॉ कर लिया है। तो अभी जो है इसका I P O में थोड़ा बहुत डिले होगा। ठीक है, तो अभी हम देखेंगे कि आगे क्या कर सकते हैं, फ्यूचर में हमारा क्या प्लान रह सकता है अपने पोर्टफोलियो को जो है स्टेबल करने के लिए। तो काफ़ी सारे इवेंट्स चल रहे हैं। अब ऐसे में जो है गोल्ड के प्राइस भी जो है बढ़ते हुए दिख रहे हैं, क्रूड ऑयल के प्राइस भी जो है बढ़ते हुए दिख रहे हैं। तो देखो ये जो है, अ, लगातार जो है बार बार गिरावट देखने को नहीं मिलेगी, एक पॉइंट ऐसा आएगा जहाँ से मार्केट जो है वंस अगेन रिवर्सल दे देगा। ठीक है, तो अब ऐसे ही है कि अगर वह ना अच्छा खासा आपका पोर्टफोलियो पहले से बैलेंस्ड बना हुआ है तो उसमें ऐसा नहीं कि सेलिंग करने लग जाओ, बिल्कुल ऐसा नहीं करना है। अगर अपॉर्चुनिटी मिले तो बाइंग करने का जरूर सोच सकते हो आप, क्योंकि ये जो है अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पर आप देख सकते हो ना, आर वी एन एल देखो चार सौ पचपन पे चल रहा है। एक टाइम ऐसा था कि छह सौ पर जो है लोग बाइंग करने के लिए तैयार थे, अभी जो है यहाँ पर डिप मिली हुई है और लोग जो है पैनिक हो रहे हैं। अभी यहीं पर जो है अच्छी खासी डिप रहेगी और लोग जो है ये सोचेंगे कि अब यहाँ से जो है और गिरता जाएगा, यहाँ से अवॉइड करेंगे, वापस रिवर्सल देगा और वापस छह सौ पे पहुँच जाएगा। उस टाइम जो है रिग्रेट करेंगे कि यार काश बाय कर लिया होता तो सही रहता। ठीक है, तो यही बात है, अपने बजट को जो है अच्छे से मेंटेन करो। आने वाले टाइम पर काफ़ी सारे ऐसे ऐसे अजीबो गरीब जो है इवेंट्स आ रहे हैं मार्केट में जो कि मार्केट को एकदम अनस्टेबल बना के रख रखे हैं। ठीक है, और आरबीआई की मीटिंग में भी जो है यहाँ पर इंटरेस्ट रेट पर है ना जो फैसला आएगा वो भी ऐसा होना चाहिए कि है ना रेट कट जो है हमको भी देखने को मिल सकता है, चाहे वो प्रेशर के चलते हो, क्योंकि है ना चाइना और यूएस ने जो है रेट कट किया, जिसकी वजह से वजह से जो है फंड फ्लोइंग उधर ज़्यादा होने लग गई, इधर एफ आई एस और एफ आई एस के द्वारा जो है काफ़ी अच्छी खासी सेलिंग देखने को मिली। तो आज जो है हमने कुछ STOCKS में अच्छी खासी बाइंग की थी हमने, और उसके बाद भी जो है मार्केट अच्छा खासा नीचे जाता दिखा है, जिसमें से जो है आज हमने एक स्टॉक ऐड किया है अपने पोर्टफोलियो में जो है पीएनजी ज्वेलर्स। इसमें जो है काफ़ी अच्छी खासी डिप देखने को मिली और इसके अलावा जो है आज जो है इसका ये कुछ रिजल्ट्स आया जो आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। यहाँ पर वीडियो को पॉज करके पढ़ोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। यहाँ पर एक एक चीज़ जो है डिटेल्स में समझाऊंगा तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। अगर यहाँ पर देखते हो तो रेवेन्यू रिवेन्यू पर स्टोर जो है लगभग नौ परसेंट से ग्रो हुआ है। और इसके अलावा जो है एडबिटा जो देखोगे ना, रिटेल एडबिटा, वो जो है सैंतालीस परसेंट से ग्रो हुआ है ईयर ऑन ईयर, ठीक है। और इसके अलावा जो है इनके पास जो है तीन नए स्टोर ओपन किए हैं और रिसेंटली इनका न्यूज़ था कि नौ दिन में जो है नवरात्रि के नौ दिन में जो है नौ स्टोर जो है ये ओपन करने वाले हैं, ये जो है न्यूज़ चल रहा था। और इसके अलावा जो है इसकी वैल्यूएशन जो है काफ़ी ठीक थी और जिसके चलते जो है पीएनजी ज्वेलर्स के चेयरमैन ने जो है कुछ स्टेटमेंट दी है, जो भी आप यहाँ पर जो है पॉज करके पढ़ सकते हो। हम चलते हैं सीधा इसके स्टॉक की तरफ। अगर हम इसके स्टॉक की तरफ बढ़ें तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक जो है लगभग सात सौ दस रुपये पे यहाँ पर ट्रेड कर रहा है, सात सौ नौ रुपये पे। और पीएनजी ज्वेलर्स जो है यहाँ पर देख सकते हो हमने जो है सात सौ बारह पे कुछ बाइंग की थी, उसके बाद जो है थोड़ा सा गिरता हुआ दिखा है। अब ऐसा नहीं है कि मैंने जो है एक ही बार में सारी बाइंग कर ली, हमें जो है कम से कम मैं ना पाँच से दस बार जो है इसमें बाइंग कर सकता हूँ, अभी जितनी की थी उतनी। अब यही सोच के जो है आपको इन्वेस्ट करना है, ऐसा नहीं कि सारा का सारा एक साथ इन्वेस्ट कर दो। अगर यहाँ पर अगर आप इसके की पॉइंट देखते हो ना तो यहाँ पर सब कुछ पढ़ने को मिल जाएगा कि क्या कंपनी क्या काम करती है और खासकर जो है इसका डायमंड का जो बिजनेस है वो अच्छे से ग्रो कर रहा है और फ्यूचर जो है डायमंड डायमंड्स ज्वेलर्स ज्वेलरीज जो है अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है। इसके अलावा जो है कंपनी ने आठ सौ पचास करोड़ का जो है फ्रेश इशू किया था, आईपीओ आया था इसका रिसेंटली, अभी अभी आईपीओ आया है, थोड़े ही दिन हुए हैं, जो कि इन्होंने डेट को जो है हटाने के लिए यूज़ किया था। इसके अलावा जो है अगर आप इसके फंडामेंटल्स देखो तो मार्केट कैप जो है वो ठीक ठाक कहूँगा मैं, ये नहीं बोलूँगा कि काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर आठ या सात हज़ार करोड़ के पास होती तो चलो ज़्यादा बेटर रहता, पर नौ हज़ार छः सौ उनचालीस करोड़ पर जो है इसकी मार्केट कैप चल रही है। यहाँ पर हम थोड़ा सा रिस्क तो ले ही सकते हैं क्योंकि गोल्ड में जो है काफ़ी तगड़ी ग्रोथ देखने को मिल रही है गोल्ड की प्राइस में, और यहाँ पर नहीं लग रहा कि गोल्ड जो है नीचे आएगा। यहाँ पर स्टॉक का जो है अगर पी देखोगे तो वो है बासठ का, इंडस्ट्री पी से तो जो है थोड़ा सा ज़्यादा चल रहा है पर ठीक है। आर ओ सी जो देखोगे वो काफ़ी तगड़ा चल रहा है यहाँ पर। प्रॉफिट ग्रोथ अगर देखोगे तो 179% ये जो है देखने को वाली, देखने वाली बात है। अगर बुक वैल्यू इसकी देखोगे तो वो जो है लगभग एक सौ तीस या एक सौ चालीस कुछ चल रही है। रिटर्न ऑन इक्विटी देखोगे तो वो भी अड़तीस परसेंट जो कि काफ़ी शानदार है। और ईपीएस जो है अगर हम कंपेयर करेंगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा इसके पिछले ईयर्स के हिसाब से। और डिविडेंड अभी तक ये कंपनी देती नहीं है, अभी अभी लिस्ट हुई है। फेस वैल्यू एक का है और डेप्ट जो है सिर्फ दो सौ बासठ करोड़ का है। और इन्होंने जो है रिसेंटली आठ सौ है ना, आठ सौ पचास करोड़ का जो है फ्रेश इशू लाए थे, जिसकी वजह से ये डेट कम होगा और इसको जो है इंटरेस्ट कम के पे करना पड़ेगा, जिससे भी जो है इन्होंने डेट लिया था, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप प्रोज और कॉन्स पढ़ सकते हो पॉज करके। इसके अलावा सीधा चलते हैं, अगर हम कंपैरिजन करें तो काफ़ी है ना छोटी कंपनी है बाकी कंपनीज़ के मुकाबले। और इसके अलावा जो है इसकी है ना सेम टू सेम कंपनी देखा जाए तो सेंको गोल्ड है, इसका जो है थोड़ा सा डेट थोड़ा ज़्यादा है सेंको गोल्ड का और ग्रोथ जो है थोड़ी सी कम है। इसके अलावा कल्याण ज्वेलर्स देखा जाए तो वो मिड कैप में आ गया है, काफ़ी बड़ी कंपनी बन चुकी है कल्याण ज्वेलर्स की। और इसके अलावा टाइटन जो है वो तो ऑलरेडी जो है काफ़ी बड़ी कंपनी है, लार्ज कैप है, ठीक है। इसके अलावा जो है किसी का हेड टू हेड कंपेयर नहीं कर सकते इसको। सेल्स जो है काफ़ी तगड़ी ग्रोथ देखने को मिल रही है, 2023 में 1200 करोड़, 1400 करोड़ और फिर 1600 करोड़, ठीक है, कंसिस्टेंटली ग्रोथ देखने को मिल रही है। प्रॉफिट देखा जाए तो 22 करोड़, फिर पचपन करोड़ और उसके बाद जो है पैंतीस करोड़। अब ऐसा इसलिए होता है कि ज्वेलरी कुछ टाइम जो है ज़्यादा बिकती है और कुछ महीने में ज्वेलरीज में कंसल्टेशन आता है, फिर ज़्यादा बिकती है, ये सब चलता रहता है ज्वेलरी सेक्टर में। अगर इसके अलावा जो है ईयर ऑन ईयर देखा जाए तो यहाँ पर देख सकते हो रियल ग्रोथ जो है विजिबल है। 2018 में 2300 करोड़, फिर जो है 2300 करोड़, फिर 2300 करोड़, यहाँ पर जो है कोविड का टाइम था और गोल्ड जो है सेम प्राइस पर चल रहा था। उसके बाद जो है एक ग्रोथ आई, पहले तो डिप थी, डिप मिली हल्की सी और उसके बाद जो है तगड़ी ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिल रही है। ठीक है, अगर आप अगर ओवरऑल देखोगे तो सेल्स ग्रोथ जो है यहाँ पर पाँच साल से इक्कीस परसेंट, तीन साल से पचास परसेंट और इस साल जो है अड़तीस परसेंट। प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पर देख सकते हो जो कि असली देखने लायक चीज़ है, one seventy nine percent, one seventy three percent और फोर्टी फोर परसेंट प्लस जो है ये काफ़ी ज़्यादा अपने बिजनेस को ग्रो कर रहे हैं। स्टॉक का प्राइस का सी ए जी आर अभी तक नहीं बढ़ा है क्योंकि रिसेंटली लिस्ट हुआ है और रिटर्न ऑन इक्विटी जो है वो भी काफ़ी अच्छा चल रहा है। बोरोइंग्स देखोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो चार सौ करोड़, तीन सौ करोड़, फिर तीन सौ, फिर यहाँ पर जो है लगातार घटती हुई दिखी है और रिसेंटली I P O आया, उसके बाद जो है ये ऑलमोस्ट शायद जीरो हो चुकी है। आज रिजल्ट आया था। और इसके अलावा जो है आप शेयर होल्डिंग पैटर्न देखो तो तिरासी परसेंट जो है इनके प्रमोटर्स के पास है और इसके अलावा दो परसेंट, ढाई परसेंट जो है एफ I eyes और साढ़े पाँच परसेंट डी I eyes और सिर्फ आठ परसेंट जो है रिटेलर्स के पास है। कुल मिला के अगर आप देखोगे तो काफ़ी जो है काफ़ी ज़्यादा माल जो है स्ट्रॉन्ग हैंड में है। ठीक है, और शेयर होल्डर जो है लगभग ढाई लाख जो है इसके शेयर होल्डर है। अगर, अगर इसके है ना ईयर ऑन ईयर अगर हम ई पी एस ग्रोथ की बात करें ना तो यहाँ पर देख सकते हो तीन से चार, फिर पाँच, फिर एक यहाँ पर वो कोविड वाली डिप, उसके बाद जो है सात, दस, फिर तेरह, ईयर ऑन ईयर में ई पी एस में भी जो है काफ़ी तगड़ी ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर जो है काफ़ी ठीक स्टॉक है, तो अच्छी खासी डिप है, अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठा सकते हो तो उठाओ। और वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और telegram चैनल की जो है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से ज्वाइन कर लेना। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।